असलावलेकुम फैंस मैंने में सज्जाद अली और वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल सज्जाद क्रियेशन तो आज की इस इंट्रेस्टिंग वीडियो में मैं आपको कुछ इस तरह की वीडियो एडिटिंग सिखाने वाला हूँ तो गैस मैंने अपने चैनल पर बहुत सारी वीडियो अप्लोड की हैं जिसमें मैंने आपको सिखाया है लव कपल नेमाट एटिसी तो गैस हमारे काफी ऐसे व्यूवस भी हैं जो कहा रहते के बाई जो है कुछ ब्रॉकन हर्ट पर भी वीडियो बनाओ तो गैस मैं उनके लिए यह टुटोरियल लेके आ गया हूँ तो गैस अगर आप भी सीखना चाहते हैं इस तो गैस आप ने वीडियो को शुरू से लेकर और एंड तक लाजमी देखना है आप वीडियो को शुरू से लेकर देखेंगे तो आपको जो है step by step समझ जाएगा और आप भी इस तरह का status बहुत ही आसानी से बना सकेंगे तो गई चलिए बगे time west के वीडियो को start करते हैं सो गई सबसे पहले आपने काई master application को open कर लेना है आपने प्लस वाले sign पर tap करके 16 by 9 ratio को select कर लेना है ठीक है उसके बाद आपने यहां से background पर click करके एक black background को insert कर लेना है देन आपने इसकी duration को बढ़ा देना है जहां तक आप status बनाना चाहते हैं और उसके बाद simply यहां से ok कर दें ठीक है फैंस उसके बाद गैस अभी आपने यहां पर कुछ PNG images को add करना है तो गैस PNG image को add करने के लिए आपने starting में आना है देन layer पर click करके media पर click करना है और गैस यहां पर जो है आपने सबसे पहले यह boy वाली PNG image को add कर लेना है उसके बाद आपने इसकी layer को project के end तक ले जाना है जहां तक आपने background रखा है और उसके बाद यहां से ok कर दें उसके बाद गैस अभी आपने यहां पर एक और hand वाली PNG image को add करना है तो उसके लिए again आपने starting में आना है देन layer पर click करके media पर click करना है और गैस यहां से आपने second जो है इस image को add कर लेना है तो गैस इस image का link भी आपको description में मिल जाएगा वहां से जाकर इसे भी download कर लिजेगा ठीक है फैंस तो गैस एड करने के बाद आपने इसे भी इस तरह से full screen पर set कर देना है और उसके बाद आपने इसकी layer को भी project के end तक ले जाना है और उसके बाद यहां से okay कर दें ठीक है फैंस उसके बाद गैस अभी आपने यहां पर एक और png image को add करना है तो गैस उसके लिए again आपने starting में आना है देन layer पर click करके media पर click करना है और गैस यहां से आपने यह वाली png image को add कर लेना है तो गैस इसका भी link आपको description में मिल जाएगा वहां से जाकर इसे भी download कर ले जाएगा तो गैस एड़ करने के बाद आपने यहां से पकड़के बड़ा कर लेना है कुछ इस तरह से ठीक है देन गैस आपने इसे यहां पर ले आना है नीचे और यहां पर आपने इसे रख देना है उसके बाद गैस आपने इसकी layer को भी project के end तक ले जाना है और उसके बाद simply यहां से ok कर दें ठीक है फैंस उसके बाद गैस अभी आपने यहां पर cuts वाली line को create करना है तो guys cuts वाली line को create करने के लिए आपने इस वीडियो के starting में आ जाना है starting में आने के बाद layer पर click करके आपने यहां से text पर click कर देना है उसके बाद guys यहां से आपने चले जाना है symbol वाले section में ठीक है और guys यहां पर आपको एक symbol मिल जाएगा underscore वाला ठीक है यह वाला तो guys आपने जो है इसी तरह से यहां पर एक cut वाली line को create कर लेना है ठीक है फैंस तो guys यहां पर जो है मैं इस line को create कर लेता हूँ तो guys आपने भी इसी तरह line को create कर लेना है देना आपने यहां से okay कर देना है उसके बाद गईज़ आपने इसे बड़ा कर लेना है कुछ इस तरह से उसके बाद आपने इस लाइन को यहाँ पर रख देना है थोड़ा उपर करके ठीक है और उसके बाद आपने इसकी लेर को प्राजर्ट के अंड तक ले जाना है जहां तक आपका background है और उसके बाद okay कर दें ठीक है friends उसके बाद guys आपने line के ओपर कुछ लिख लेना है जैसे के broken heart या फिर आपकी मर्जी है आप जो भी लिखना चाहें ठीक है friends तो guys लिखने के लिए आपने starting में आना है देन layer पर click कर के again text पर click कर देना है तो guys यहां पर जो है आपकी मर्जी है आप जो भी लिखना चाहें यहां पर लिख सकते हैं तो guys यहां पर जो है मैं लिख लेता हूँ broken heart तो guys लिखने के बाद आपनी यहां से okay करना है okay करने के बाद यहां से double a पर click करें और गईज यहां से अपनी पसंद का जो भी font style आप इसके ओपर apply करना चाहते हैं यहां से simply apply कर सकते हैं तो गईज यहां से जो है मैं यह वाले font style को इस text के ओपर apply कर देता हूँ ठीक है तो गईज फॉन्ट style apply करने के बाद आपने यहां से okay करना है ओके करने के बाद गईज आपने इन text को बड़ा कर लेना है देना आपने इस line के ओपर यहां पर बिल्कुल बीच में आपने इन text को रख देना है उसके बाद आपने इसकी layer को project के end तक ले जाना है जहां तक आपका background है और उसके बाद simply यहां से okay कर दें ठीक है फैंस उसके बाद गईज अभी आपने क्या करना है अभी आपने यहां पर अपना नाम लिखना है या फिर आप जिसके लिए वीडियो बना रहे हैं उसका नाम आपने यहां पर लिख देना है तो गैज नाम लिखने के लिए आपने सिंपली स्टार्टिंग में आना है स्टार्टिंग में आने के बाद गैज आपने यहां से लेयर पर किलिक करके टैक्स पर किलिक कर देना है तो guys यहाँ पर आप जिसके नाम के आप वीडियो बनाना चाहते हैं यहाँ पर simply उसका नाम लिख दें तो guys यहाँ पर जो है as a example में दानिश लिख देता हूँ ठीक है friends तो guys नाम लिखने के बाद आपने यहाँ से ओकी करना है दें आपने यहाँ से डबल अबर किल्क करना है और guys यहाँ से अपनी मरजी का जो भी font style आप इस नाम के उपर अपलाई करना चाहते हैं simply यहाँ से कर सकते हैं तो guys यसे एक्जेंपल में यहां से यह वला font style इस name के ऊपर apply कर देता हूँ. तो guys font style apply करने के बाद आपने ok कर देना है then guys आपने इस name की size को बड़ा कर लेना है name को बड़ा करने के बाद guys आपने name को यहीं पर adjust कर लेना है उसके बाद आपने इसकी लेयर को प्राजेट के end तक ले जाना है और उसके बाद सेम्पली यहां से okay कर देना है उसके बाद गाईज अभी आपने यहां पर एक broken heart वाले png image को add करना है तो guys heart वाले image को add करने के लिए आपने starting में आना है देन layer पर क्लिक करके media पर क्लिक करना है और यहां से जो है आपने यह वाली broken heart वाली png image को add कर लेना है तो guys इसका भी link आपको description में मिल जाएगा वहां से जाकर इसे भी download कर लेजएगा तो guys add करने के बाद आपने इसे चोड़ा कर लेना है कुछ इस तरह से ठीक है फैंस तो guys चोड़ा करने के बाद आपने इसे यहां से पकड़ के थोड़ा इस तरह से rotate कर लेना है then guys آپ نے this hide کو यहां पर यहां पर यहां पर आपने इसे अच्छे से adjust कर लेना है तो यहां पर औहीं आप घोड़ा चोट आ कर ले ठीक है आप अपने साप से यहां पर इसे adjust कर ले जाये गा then guys आपने इसकी layer को project के end तक ले जाना है और ऊसके बाद simply यहां से ओके कर देना है ठीक है फैंस? उसके बाद रख़जब भी आपने यहां पर cut वाले बार्डर को अड़ कर लेना है तो गरिस बार्डर को आड़ करने के लिए आपने स्टार्टंड में आना है देन लेर पर किलिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और यहां से आपने यह बार्डर वाली PNG इमेज को एड कर लेना है तो गैस इस बार्डर वाली PNG इमेज का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लेजएगा तो गैज एड़ करने के बाद आपने यहां से इसे पकड़ के इस तरह से रोटेट कर लेना है ठीक है फैंस तो गैज रोटेट करने के बाद यहां पर आपको यह आपशन मिल जाता है रिसाइज का आपने गाईज इस बार्डर को यहां से पकड़ के इस तरह से इस वीडियो के अंदर आपने से अच्छे से फिट कर लेना है ठीक है बार्डर को सेट करने के बाद गाईज आपने इसकी लेर को भी प्राजेट के एंड तक ले जाना है और उसके बाद आपने यहां से O.K. कर देना है ठीक है तॉर्फेर्ट उसके बाद गयज अब ही आपने यहां पर एक color वाले वीडियो को अड़ करना है तो कई इस color वाले वीडियो को अड़ करने के लिए आपने starting में आना है देन layer पर क्लिक करके media पर क्लिक करना है और यहां से आपने यह कलर वाले वीडियो को एड़ कर लेना है तो गैस इस कलर वाले वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लिजेगा तो कैसी color वाल वीडियो औड़ करने के बाद आपने से यहां से पकर करके कुछ इस तरह से फुल स्क्रीन पर सेट करना है ठीक है देन आपने यहां से चले जाना है blending वाले option में तो कैसी blending में जाने के बाद आपने यहां से multiply पर किलिक कर देना है और उसके बाद यहां से ओके कर दें ठीक है फैंस उसके बाद गाई अभी आपने यहां पर एक पार्टीकल वाले वीडियो को एड़ करना है तो गैस पार्टीकल वाले वीडियो को आड़ करने के लिए आपने स्टार्टिंग में आना है दिन लेयर पर किलिक करके मीडिया पर किलिक करना है और गैस यहां से आपने यह वाले वीडियो को भी आड़ कर लेना है तो गैस इस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लीजेगा तो गैस यह पार्टिकल वाला वीडियो आड़ करने के बाद गैस यहां पर आपको यह रिसाइज का बटन मल जाता है आपने गैस इस वीडियो को यहां से पकड़ के कुछ इस तरह से फुल स्क्रीन पर सैट कर देना है उसके बाद गैस यहां से आपने चले जाना है ब्लेंडिंग वले आप्शन में ठीक है तो गैस ब्लेंडिंग में जाने के बाद यहां से आपने स्क्रीन पर किलिक कर देना है ठीक है फैंस उसके बाद गैस यहां पर आपको कैपस्ट्री का आप्शन मिल जाता है गैस आपने इसकी कैपस्ट्री को कम कर लेना है तो guys इसकी capacity जो है आपने 60 या फिर 62 के करीब ही रख देनी है ठीक है fans और उसके बाद आपने यहां से okay कर देना है उसके बाद guys आपने जो है कुछ भी नहीं करना यह जो particle वाला वीडियो है इसमें मैंने music को पहले से add कर रखा है तो guys अगर आप अपनी पसंद का कोई भी song यहां पर add करना चाते है तो guys आपने पहले यह particle वाली वीडियो की layer को select करके इसका जो music है वो आपने mute कर देना है ठीक है तो guys वीडियो में music को मैंने पहले से add कर रखा है तो guys चलिए अब मैं आपको यह वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ So guys जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं वीडियो जो है fully बन चुका है उसके बाद guys आपने इस वीडियो को save कर लेना है save करने के लिए simply आपने यहां से share के button पर click करना है उसके बाद guys यह वीडियो आपकी गैलरी में save हो जाएगा So guys यह थी आज की वीडियो वीडियो आपको कैसे लगी आपने comment में लाजमी से बता देना है ठीक है फैंस तो guys मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए ओके अल्ला आफेज